प्त्रपदेश सिवाजी महराज की, श्री संत स्यवालाल महराज की, हर हर महादेव, सरवल्ला राम राम, नांदेड आणी हिंगोली कराना माजा नवश्कार, 26 अप्रिल ची तयारी जाली ना, खरेच, मैं सबसे पहले मराधावाड की महान धर्ति से, हुजूर सहब को, गुरु गुविन सीजी को प्रणाम करता हूँ, मैं रेणू का माता और दत्त भगवान के चरणों में प्रणाम करता हूँ, मैं बाबा साब आमबेड कर और नाना जी देश्मोक दोनों भारत रखना, जैसे राश्पुरुशों को नमन करता हूँ, साथियों, कल देश में पहले चरण का मतदान संपन्द हुआ है, मैं वोटिंग करने वाले सभी लोगों को, और विशेश कर हमारे फर्स्ट टाइम वोटर्स को बहुत बहुत बढ़ाई देता हूँ, और उनका आभार भी व्यक्त करता हूँ, मतदान के बाद, अलग-अलग लोगों ने बूथ लेवल तक का जो एनालिसिस किया, और जो जानकारिया मिल रही है, उसे विश्वास पक्ता हो रहा है, कि पहले चरण में, एंडिये के पक्ष में एक तरफा मतदान हुआ है, लेकिन मैं देश वास्यों से आग्र करूँगा, एंडिये की जीत आप पक्की कर रहे हैं, मैं सर जुका कर आपका आभार वेक्त करता हूँ, लेकिन जो लोग मतदान नहीं करे रहे, पहले चरण में, लोग तंत्र की ये सबसे बड़ी ताकत होता है, आप किसी को भी वोट दे, लेकिन वोट जरूर दे, हमें वोट में कभी भी उदासिंता नहीं करनी चाहिए, और ये बात सही है, गर्मी बहुत है, दिक्कते भी हैं, शादिया भी है, कुछ हिलाके हैं, जहां किसान भी काम में हैं, फिर भी, जब हम देश के जवान की दरब देखते हैं, कोई भी मौसम हो, सीमा पर, कितनी ठंड हो, बरब गिर्ती हो, कितना ही गर्मी हो, वो डटा रहता है, क्यों? देश के लिए, मैं मानता हूँ, मतदाता हूँ के मन में भी, ये भाव होना चाहिए, कि मैं मतदान किसी पर उपकार नहीं करता हूँ, मैं मतदान करके, मेरे देश का भविश्य पक्ता करता हूँ, मेरे देश के भविश्य को सुनिस्चित करने लिए मतदान करता हूँ, और इसलिए एंडिये के भग्वे विजय की पहले चरण में साप साप आपका सहयोग के बावजूद भी लोग तंत्र के लिए मैं फिर आगर करूंगा कि भारी मद्दान होड़ा चाहिए और मैं राजनीतिक छेत्र के सभी दल के कार करता हूँ कहूंगा वहले आपको लगता हूँ आज कि भाई अब चुनाव हारने वाले क्यों मेहनत करें मैं उनको भी कहता हूँ लोग तंत्र के लिए मेहनत कीजिए अरे आज नहीं तो कल कल नहीं तो परसो परसो नहीं तो नर्सो अरे कभी तो मोका आएगा ऐसे निराज हो के क्या बैट गए हो और इसलिए इसलिए जिनकी हार सुनिश्चिद है उनके कायर करता हूँ को भी मैं होसला बुलन करते हुए कहना चाहता हूँ क्या मद्दाताओं को जुरूर मद्दान करने के लिए प्रेरित कीजिए क्योंकि दुनिया के लोकों को दुनिया में वोटिंग परसेंटेज बहुत काम होता है भारत में जब इतना सारा वोटिंग परसेंटेज होता है उसका विश्वे प्रभाव होता है भारत की की ताकत का एक मजबूत उधार मनता है दुनिया को भी भारत को समझने के लिए अधिक्तम बोटिंग बहुत जरूरी होता है और आने वाले 25 साल तो विश्व में भारत के महातमय के वर्ष है और इसलिए अधिक मद्दान हमारी लोकतांत्रिक ताकत का परिचे देता है साथियों बोटर भी देख रहे हैं कि कैसे इंडी एलाइंस के लोग अपने स्वार्थ में अपने प्रस्टाचार को बचाने के लिए एक साथ आए है और इसलिए खबरे यही है कि पहले चरण में वोटर से इंडी एलाइंस को पूरी तरह नकार दिया है कि मतदाता मतदान करने जाता है सोता है यह इंडी एलाइंस वालो आखिर देश किसके हाथ में सूपना है कोई तो चेहरा बताओ इतना बड़ा देश हम किसको सुपरूत करें उत्तो बताओ वो बता ही नहीं पा रहे हैं यह लोग दावे जो करें लेकिन सच्चा यही है कि चुनाव की गोस्णा से पहले से ही कॉंग्रेस के नेता अपनी हार मान चुके है और इसलिए कुछ नेता जो लगातार लोग सभा में जीत करके आते थे इस बार आपने देखा है वो लोग सभा का चुनाव छोड़ करके राज सपा के रास्ते से अंदर जाके बैठ गए हैं चुनाव लड़ने की हिम्मत नहीं रही है जी जहां कि इंडी एलाइंस के लोग अंदर अंदर एक दूसरे के खिलाब चुनाव लड़ रहे हैं अब वो किस प्रकार की बाते करतेंगी कोई कल्पना कर सकता है चलो पर एकाज दो में गड़बर हो जाए वो तो समझ सकते हैं 25 परसंट सीटे ऐसी है इस देश के लोग सबागी जिसमें यह जो अपने आपका गड़बंदन का कलेम करते हैं वो आपस में चुनाव लड़ रहे हैं आपस में एक दुसरे को जेल में डालने की बाते कर रहे हैं आपस में एक दुसरे पर आरोप लगा रहे हैं क्या ऐसे लोगों पर भरोसा कर सकते हैं क्या ऐसे लोगों पर भरोसा कर सकते हैं जो अंदर अंदर भरोसा नहीं कर सकते हैं उस पर आप भरोसा कर सकते हैं क्या अगर उनको थोड़ी सीटे प्रार्लामेंट में मिल गई तो अंदर भी वो तुफान करेंगे मिल गई तो अंदर भी वो तुफान करेंगे और इसलिए इस तुनाओं में इनको सबक सिखाना बहुत जरूरी है भाई और देखिए कॉंग्रेस के जो सहजादे हैं उन्हें भी वाईनाड में संकट दिख रहा है सहजादे और उनकी टोली 26 अप्रिल को वाईनाड में वोटिन का इंतेजार कर रही है जैसे ही 26 को वाईनाड में वोटिन करेंगे और इसलिए इस तुनाओं में इनको सबक सिखाना बहुत जरूरी है भाई और देखिए कॉंग्रेस के जो सहजादे हैं उन्हें भी वाईनाड में संकट दिख रहा है सहजादे और उनकी टोली 26 अप्रिल को वाईनाड में वोटिन का इंतेजार कर रही है जैसे ही 26 को वाईनाड में वोटिंग पुरा हो जाएगा ये सहजादे के लिए एक और सुरक्षी सीख गोसित कर देंगे और कहीं और से फिर से लडाना पड़ेगा उनको क्योंकि उनके एलाइन के साथी भी एक दुसरे को गालिया दे रहे हैं कल आपने उनके साथी केरल के मुख्यमंत्री ने जो सहजादे को सुनाई है मैं भी कभी ऐसी भाचा नहीं बोलता हूँ ऐसी भाचा बोली है उनका अब जैसे इनोंने अमेटी से भागना पड़ा अमेटी छोड़ा अब मान के चलिए वो वाइनाड भी छोड़ेंगे आप कॉंग्रेस का ये परिवार आपको आस्तेरों का आजादी के पहली बार सिती ऐसी बन रही है कि ये कॉंग्रेस का परिवार इस चुनाव में कॉंग्रेस को वोट नहीं देगा खुद खुद कॉंग्रेस को वोट नहीं देगा ये हाल है इनका क्योंकि जहां वो रहते हैं वहां कॉंग्रेस का उम्मीद्वारी नहीं है अब ये एसी स्थिति कभी सोची है अपने कोंगरेस की कि जिस परिवार के भरो से कोंगरेस चलती है वो परिवार खूद कोंगरेस को वोट नहीं दे पाएगा शाथियों आप देखिये गा फिर एक बार फिर एक बार शाथियों कोंगरेस गरीब दलीद वन्चीत मद्दोर किसान के विकास के सामने हमेशा दिवार बनके खड़ी है आज भी एंडिये सरकार गरीब के लिए कोई काम करती है तो कंगरेस उसका मजाक उड़ाती है आज जादी के छे दसको बात पहली बार हमने करोणों गरीब महिलाओं को सवचालाई देने का भियान लोग उसका मजाक उड़ाते से मैंने 50 करोड से जादा गरीबों के पहली बार बैंक खाते खुलवाए तब ये लोग कहते थे कि गरीब बैंक खाते को क्या करेगा हम देश में डीजिटल इंडिया और यूपी आई जैसी टेक्नलोलोजी लेकर आए तब कॉंग्रेस सरकार के एक बड़े मंत्री रह व्यक्ति कहते थे कि डीजिटल लेंदेन अनपड गरीबों के बहस की बात नहीं है जिस कॉंग्रेस पार्टी के सोच ही ऐसी हो जिसको देश की जनता पर भरोसा ही ना हो उससे आप देश के विकास की उमीद कभी कर सकते हैं क्या उन पर भरोसा कर सकते हैं क्या ये लोग महराष्ट और मराठा वाड़ा की समस्यों का कभी भी समाधान कर सकते हैं क्या आपकी समस्यों का समाधान कर सकते हैं क्या साथियों कॉंग्रेस ने दस्वकों तक महराष्ट और खासकर विदर्प और मराठवार के विकास का दम गोटने वाला का काम किया है इस छेत्र में जूखे की स्थिती पानी का संकाट एक दिन में प्यादा नहीं हुआ है कॉंग्रेस के रवये के कारा यहां किसान गरीब होते गए जहां उद्योगों से जुड़ी संभावना इस सुक्ती चली गई मराठवार के लौखों युवाओं को बलाएन करना पड़ा आपको इस स्थिती से निकान ले के लिए NDA सरकार प्रतिबद्ध है यहां एकनाचिंदे जी देवेंद्र पनवज जी और अजीत पवार जी मिलकर किसानों के हीत में काम कर रहे हैं और अब तो इक चेत्र में और कुछी की बात है असोग जी भी हमारे साथ आ गए हैं और मुझे आद है मैं जब राजनिती में भी नहीं था और कभी मुझे लगता भी नहीं था मैं राजनिती में जाऊंगा उस समय पूट पट्टि में साही बाबा ने मुझे उनके पिदाज़ी से परिचे करवाया दाई बाबा का मुझे पर बहुत प्रयाम रहता था और में उनके पिताजी के साथ लंब वहाँ समय था तो काफी देर बैर था इतने उच्च पदों पर रहने के बावजूद भी राजनितीक जीवन में इतना लंबा सफल केरियर रहने के बाद मैंने उनकी जो नम्रता मैं तो बहुत छोटी आयू का था सामान नहीं मेरे राजनिती ते कोई लेना देना नहीं था लेकिन जिस प्रकार से प्यार से उनसे बाते करने का सवभा के मुझे मिला वह कभी भी भोलने इस सकता हूं मैं हमेशा उनके व्यावार में से आज भी कुछन कुछ सिखने की कोशिश करता थेàng और परिवार आज अमारे साथ है हम दनान्देर के 80% से ज़्यादा घरों में नल से जल आने लगा है सीन्चाई की समस्या के समाधान के लिए अपर पैन गंगा प्रोजेक्ट पर काम चल रहा है यहां के किसानों को इसका बड़ा लाब मिलेगा हमारी सरकार ने फसल विमायोजरा के तहट किसानों को प्रीमियम से पाँच गुना ज़्यादा क्लेम दिलवाया है किसान सम्मान निजी के तहट अकेले नान्देर के किसानों को ही 1300 करोट रुपिय से ज़्यादा मिले है इस खेत्र में तो जवार बाजरा बहुत होता है इस मोटे अनाज को पुरे देश में पहचान दी है उसके लिए पहचान दी है स्री अन्न चाहे जवार हो बाजरा हो वो स्री अन्न के साथ पहचान ही जाए और जब से ये काम चुरू किया है दुनिया भर में लोगों का ध्यान हमारे स्री अन्न पर गया है सूपर फूर के रुपे गया है और नुट्रेशन की दुश्री से बहुत बड़ा ताकतवर संदेश गया है और इसका भी बड़ा लाब नांदेड के किसानों को मिलना तय है साथियों कॉंग्रेस के दिये हर जखम का इलाज करना ये मोदी की गारंटी है इस खेत्र को शक्ती पीट एक्सप्रेस वे और सम्रुद्धी महामार जैसे वर्ल्ड क्लास रोड्स मिली है लातूर की रेल कोच फैक्टरी का लोकारपन करने का सहुपा कि मुझे ही मिला था उडान योजना के तहट नांदेड एरपोर्ड को भी फिर्शे शुरू कर दिया गया है पीएम आवास योजना के तहट यहां जारों गरीबों को पक्के घर भी मिले हैं आईश्मान योजना के जरिये तीन लाग से ज़्यादा लोगों को मुप्त इलाग की सुविदा मिली है लेकिन इन दस वर्सों में जो काम हुआ है वो तो अभी ट्रेलर है अभी तो हमारा पहुत समय कॉंग्रेस को एक गड़ों को बरने में गया है अगले पांच वर्सों में हमें मराठाबार और महाराष्ट्र को बहुत आगे ले कर जाना है साथियो नांदेड की ये धर्ती सीख गुरुओं के चरणों से पवित्र हुई खाल्सा पंत की गुरु परंपरा और गुरु गोविन सीची के सीख हमेशना हमारी सरकार के लिए प्रेना रही है बीटे दस वर्सों में हमने सर्बत्ता भला कि रास्ते को मानकर लोग कल्यान के लिए काम किया है हमारी सरकार को गुरु नानक देव जी का 550 वा प्रकास पर्म मनाने का गुरु तेग महदूर जी का 400 वा प्रकास पर्म मनाने का गुरु गोविन सी जी का 350 वा प्रकास पर्म मनाने का सो भागे मिला करतारपूर कोरिडोर का काम पूरा होने के बाद लाखोस रधालूं को वहां के दर्शन में मदद मिल रही है लंगर को टेक्सी करने का नेने हो या हर मंदिर साहाब के लिए एपसी आरे की अनुमती हो बुजूर साहब और हेमकुन साहब के दर्बार तक बहतर इंफ्रासेक्टर का इंतजाम करना हो NDA सरकार ने सिख परंपरा से जुड़े हर तिल्ट के विकास के लिए पूरी शक्ति और पूरी भक्ति से काम किया है यह हमारी ही सरकार है जो अफगानिस्तान से वहाँ जब संकट आया निर्दोस्त लोगों की हत्याएं होने लगी हमारे धर्बस्तानों पर हमले होने लगे तब हम अफगानिस्तान से गुरू ग्रंत साहब के पवित्र स्वरुवप को पूरी सुरक्षा और मान मर्यादा के साथ हम अफगानिस्तान से भारत ले आए यह हमारी ही सरकार है जो बटवारे के पीडितों के लिए CAA लेकर आई CAA ना होता तो हमारे सीख भाई बैनों का क्या हुआ होता जो अफगानिस्तान से आये हैं उनका क्या गुना है लेकिन कॉंग्रेश इसका भी विरोद कर रही है ऐसा लगता है चौर ऐसी का बदला कॉंग्रेश सीखों से अब तक ले रही है साथियों हमारी सरकार जो कहती है वो करके दिखाती है मोदी की गारंटी यानी गारंटी पूरे होने की गारंटी मोदी ने गारंटी दी थी कश्मीर को आर्टिकल 370 से मुक्ति मिलेगी आर्टिकल 370 आज इतिहास बन चुका है मोदी ने गारंटी दी थी तीन तलाग खत्म होगा आज मुस्लिम बहनों को तीन तलाग से मुक्ति मिल चुकी है मोदी ने गारंटी दी थी देश की अर्थे ववस्ता को गड़े से निकालेंगे कि आज भारत डुनिया की 50 सबसे बड़ी अर्थे ववस्ता है मोदी की गारंटी है भारत दुनिया की तीसरी सबसे बड़ी अर्थे ववस्ता बनेगा और आप सब देख रहें आज आयो धा में राम लला का भव्य मंदिर बन कर तयार लेकिन ये इंडिया गाड़ी वाले क्या कर रहे हैं लेकिन ये इंडिया गाड़ी वाले क्या कर रहे हैं ये लोग सनातन को गाली दे रहे हैं ये लोग राम मंदिर प्राण प्रतिष्ठा का बैश्गार करने को सही ठहरा रहे हैं ये लोग राम मंदिर में पूजा अर्चना को पाखन बता कर हमारी आस्था का अपमान कर रहे हैं क्या ये माप करने योग है क्या ऐसे लोगों को माप किया जा सकता है क्या सात्यों मराठावार के वाले के लाका नहीं ये हमारे भारत का सुरक्षा कवच्छा है मुगल आए अंग्रेज आए लेकिन मराठा शावर्य ने ये सिद्ध किया कि भारत हमेशा रहने वाला है आज एक बार फिर विक्षिद महाराष्ट्र और विक्षिद मराठावा भारत के लिए विक्षिद मराठावार के लिए हमें सबसे आगे खड़ा होना दिखता है आने वाली 26 एप्रिल को आपको मराठावाडा के विकास के लिए और हिंगोली लोगसभा से बाबुराव कोहली कर इनको रेकोर्ड वोटों से जिता कर मुझे मजबूती करनी है ये दोनों उमिद्वार आपके साउसद बनकार साउसद में मोधी को ताकत देंगे और इसके लिए आपको कुछ काम करना है करेंगे आपको कुछ काम करना है करेंगे एक आपके बूत में मतदान के पुराने सारे रेकोर्ड तूटने चाहिए जादा से जादा मतदान करना है करेंगे बूत में जादा से जादा मतदान पका करेंगे दूसरा, हमें पोलिंग बुच जितना है, पोलिंग बुच जितेंगे, पोलिंग बुच जितेंगे, हर पोलिंग बुच जितेंगे, सभी मत्ताताओं से मेरा आग रहे हैं, हर पोलिंग बुच जितना है, अच्छा मेरा एक और काम करना है करेंगे करेंगे देखें महाराष्ट के गर-गर जाना और हर परिवार में जा करके मोदी का प्रणाम पहुचाना मेरे प्रणाम पहुचाएंगे हर गर में पहुचाएंगे बोलिये भारत माता की भारत माता की भारत माता की बहुत बहुत धन्यवाद